हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे gobhi ke pakode. मेरे इस तरीके से एक बार gobhi ke pakode बना लोगे तो बार-बार इसी तरीके से ही बनाओगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने गोभी को ऐसे बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है और इसकी डंठल को ऐसे दो हिस्सों में काट लिया है ताकि ये कम टाइम में आसानी से पक जाए। सबसे पहले हम गोभी को दो से तीन मिनट तक उबाल लेंगे। पानी में थोड़ा सा नमक ज़्यादा डालेंगे ताकि गोभी के अंदर तक नमक जाए। इसे एक दो मिनट के लिए ढक देंगे। दूसरी तरफ इसके लिए मसाले बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है तीन हरी मिर्च, सात से आठ लहसुन, धनिया पत्ता और एक छोटा टुकड़ा अदरक, और इसमें जाएगा जीरा। आप चाहे तो इसमें गरम मसाला भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेंगे। अब गोभी को हम छान कर बाहर निकाल लेंगे। गोभी को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ा सा नरम ही करना है। अगर ज़्यादा पक जाएगा तो ये टूट जाएगा और पकोड़े अच्छे तरह से बन नहीं पाएगा। अब हमने जो पेस्ट बनाया था गरम गोभी में ही उसे डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक और एक चम्मच बेसन डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बेसन डालने से मसाले सारे गोभी में अच्छी तरह से चिपक जाएंगे। अब इसे ढककर हम पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। दूसरी तरफ पकोड़े के लिए बैटर बना लेते हैं। मैंने लिया है एक कप बेसन। इसमें डालेंगे ज़रा सा हल्दी और थोड़ा सा अजवाइन। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर मिक्स करते जाएंगे ताकि बेसन में कोई भी गुठली ना बने। अजवाइन डालने से पकोड़े में एक अच्छा सा टेस्ट भी आता है और पकोड़े को हजम करने में मदद भी करता है। तो पकोड़े में अजवाइन को ज़रूर डालें। अब इसमें खाने वाला मीठा सोडा आधा छोटा चम्मच डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। गोभी को बैटर में डुबो कर भी चेक कर सकते हैं। गोभी में बैटर का एक अच्छे से लेयर आना चाहिए। अब गोभी को फ्राई कर लेते हैं। मैंने तेल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। पकोड़े को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल tulsikirasoi को सब्सक्राइब करना ना भूलना। पकोड़े को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा गरम तेल पे पकोड़े को फ्राई नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा गरम तेल पे फ्राई करेंगे तो पकोड़े अंदर से पक नहीं पाएंगे। हमारा पकोड़े अब गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए हमारा पकोड़े कितने सुंदर लग रहे हैं। इसी तरह से बाकी पकोड़े को भी फ्राई कर लेंगे।
हमारे सारे gobhi ke pakode रेडी हो चुके हैं, तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे ग्रीन चटनी या फिर टमाटो सॉस के साथ खा सकते हैं। ये दोनों के साथ ही बहुत अच्छा लगता है। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि मुझे पता चल पाए मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लग रही है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ तक मेरे साथ जुड़े रहने के लिए थैंक यू.